Hi friends, Shahi Pathshala YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। हम लोग BPSC Tre 3.0 के लिए लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, अच्छे नंबर लाने के लिए एक एक नंबर पर हम लोग प्रयास कर रहे हैं। और इसी बीच आज मैं उपस्थित हुआ हूँ मैथमेटिक्स के आठ प्रश्न को लेकर के। जनरल स्टडीज़ के सेक्शन में कुल मिलाकर के 40 प्रश्न में से आठ प्रश्न आपको मैथमेटिक्स के पूछे जाते हैं। और मैथमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट होता है जिसमें अधिकांश स्टूडेंट जो है इसको इजी वे में बना लेते हैं। आठ में से कम से कम छः सात तो गारंटी बनाते ही बनाते हैं और बहुत सारे विद्यार्थी हैं कि आठ में से आठ बनाते हैं। यदि इस प्रकार से आप पीछे रह जाते हैं, आपसे मैथ नहीं बन पाता है, तो आप कहीं ना कहीं पीछे हैं। और एक एक नंबर एग्जाम में कितना इम्पोर्टेंट होता है ये मुझे बनाने बताने की ज़रूरत नहीं है, ये आप खुद अनुभव कर सकते हैं, आप ऑलरेडी जानते हैं। तो एक एक नंबर पर प्रयास करना चाहिए। तो आठ आठ नंबर के लिए मैं एक एक सेट प्रत्येक दिन आता रहूँगा। एक दिन जो पहले प्रश्न पूछा जा चुका है उस प्रकार के सेट की व्याख्या करवाऊंगा और एक दिन अल्टरनेट में, मतलब दूसरे दिन आपको मैं अपना खुद का बनाया हुआ एक मॉडल सेट टाइप का दिया करूंगा। तो अल्टरनेट चलेगा, एक दिन प्रीवियस क्वेश्चन चलेगा और एक दिन मॉडल क्वेश्चन चलेगा, एक दिन प्रीवियस चलेगा, एक दिन मॉडल चलेगा, इस प्रकार का प्रश्न होगा। तो आज मैंने प्रीवियस लिया है और प्रीवियस में डेट आपका नौ बारह दो हज़ार तेईस का है और क्लास 6 to 8 की श्रेणी में ये प्रश्न आया था। तो आप चाहें तो वहाँ से भी पीडीएफ वगैरह में देख, देख सकते हैं और यहाँ तो मैं देख करके रखा हुई हूँ। तो पहला प्रश्न था यहाँ पर कि एक दुकानदार दो पेंसिल और तीन रबड़ की कीमत जो है नौ रुपये बताता है, जबकि चार पेंसिल और छः रबड़ लेने पर कीमत कितना हो जाता है, अठारह रुपया होता है। प्रत्येक पेंसिल और प्रत्येक रबड़ की कीमत आपको बताना है कि क्या होगा। इस प्रकार से आपके पास विकल्प रखे हुए हैं। अब इसके सॉल्यूशन पर यदि बात करूँ तो सॉल्यूशन इसका मैंने यहाँ पर करके रखा है। तो मान लीजिए कि पेंसिल की कीमत जो है पी रुपया है और एक रबड़ की कीमत आर रुपया है। तो यदि एक पेंसिल की कीमत पी रुपया, एक पी रुपया होता है, एक गुना पी हो गया, दो पेंसिल की कीमत कितना हो गया, टू पी हो गया, तीन पेंसिल की कीमत तीन पी है। इसी प्रकार से होता है। अब यहाँ पर जो है कि एक रबड़ की कीमत आर रुपया है। बोला गया था कि दो पेंसिल और तीन रबड़ की कीमत नौ रुपया है और पुनः बोला गया था प्रश्न में कि चार पेंसिल और छः रबड़ की कीमत अठारह रुपया है। यदि क्लास टेंथ में आप लोग दो चर वाले रैखिक समीकरण पढ़े होंगे तो A one by A two यहाँ लिखा भी हुआ है A one by A two is equal to B one by B two is equal to C one by C two. यदि इस प्रकार से हो जाए तो दोनों रेखाएं जो है यह संपाती हो जाता है, और जब दोनों रेखाएं एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करने लगे, एक ही रेखा पर दूसरा रेखा बनने लगे, इसको संपाती बोलते हैं। इस प्रकार की स्थिति में क्या होता है कि अनेक हल होते हैं। समीकरण निकाय के कितना हल संभव होता है, अनेक हल संभव होते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिखा है तो A one by A two भी वन बाई टू है, B one by B two भी वन बाई टू है और C one by C two भी वन बाई टू है। इस प्रकार से समीकरण निकाय के अनेक हल संभव है, अतः कोई एक हल नहीं होगा। उत्तर क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं। आइए चलते हैं दूसरे प्रश्न 32 नंबर पर। 32 नंबर क्या कहता है कि चार बहनों की औसत आयु सात वर्ष है। ठीक है, चार बहनों की औसत आयु कितनी है, सात वर्ष है। यानी यदि आपको बोलूंगा कि ना कि चार बहनों की कुल आयु कितनी हो जाएगी तो सात गुना चार हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया। यदि इसमें माँ की आयु जोड़ दिया जाए, चार बहन है और एक माँ भी, कुल मिलाकर पांच लोग हो गए, तो औसत में छः वर्ष बढ़ जाती है। पहले औसत सात था और अब छः बढ़ गया, यानी सात छः तेरह हो गया। तो तेरह पच्चीस पैंसठ में से सात चौके अट्ठाईस घटा देंगे। इस प्रकार से आइए मैं यहाँ पर करके रखा हुआ हूँ कि चार बहनों की आयु का योग कितना हो गया, सात गुना चार अट्ठाईस वर्ष, और माँ सहित चारों बहनों की आयु का योग कितना हो जाएगा, तो चार बहन और एक माँ, कुल मिलाकर के पाँच लोग, और औसत में छः की वृद्धि हो गई, तो सात प्लस छः, सात पच सात छः तेरह और तेरह पचे पैंसठ, यानी अब कितना वर्ष हो गया सब मिला करके पांचों लोगों का आयु पैंसठ वर्ष और चार लोगों की चारों बहनों को मिला करके अट्ठाईस वर्ष। तो यह जो डिफरेंस है ना, यह डिफरेंस माँ की आयु का है। तो पैंसठ वर्ष में अट्ठाईस वर्ष जब घटाएंगे, माँ सहित चारों बहनों का आयु पैंसठ वर्ष, इसमें सिर्फ चारों बहनों का आयु घटा देंगे तो हो जाएगा सैंतीस वर्ष। ये माँ की आयु, विकल्प ए जो है आपका सही उत्तर हो जाता है, विकल्प ए। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पर। थर्टी थ्री हमारा प्रश्न कह रहा है कि 121 मीटर आधार क्षेत्रफल, यानी कि आधार का क्षेत्रफल कितना है, 121 वर्ग मीटर आधार क्षेत्रफल, और 23 मीटर ऊंचाई वाले लंब प्रिज्म का आय लंब प्रिज्म का आयतन ज्ञात करना है आपको। तो लंब प्रिज्म का जो आयतन होता है, त्रिभुज के तरह आधार होगा और इस प्रकार से उसकी ऊंचाई होगी, ठीक है। और ये जो लंब प्रिज्म बना, ये लंब प्रिज्म का आपको आयतन बताना है। तो आधार का क्षेत्रफल गुना ऊंचाई कर लेंगे तो लंब प्रिज्म का आयतन पता चल जाएगा। तो लंब प्रिज्म का आयतन बराबर होगा आधार का क्षेत्रफल और गुना ऊंचाई। आधार का क्षेत्रफल था आपका 121 वर्ग किलोमीटर, ऊंचाई था 23 मीटर, ठीक है, किलोमीटर या नहीं सीधा मीटर, सब कुछ मीटर में है। तो दोनों को गुना करेंगे तो आपका कितना होता है, दो हज़ार सात सौ और आयतन है तो घन मीटर उत्तर होगा। तो विकल्प बी आपका यहाँ पर सही हो जाता है। इस प्रकार से थर्टी फोर पर आइए। एक और पचास के बीच कितनी अभाज्य संख्याएं हैं? तो एक और बीच अभाज्य संख्याओं को आपको गिनकर ही देखना होगा, इसके लिए कोई नियम कानून नहीं है। अभाज्य संख्या क्या होता है इसको समझ लेते हैं। ऐसी संख्या जो खुद से, जैसे दो है तो दो से भाग लगाएंगे तो ये खुद से हुआ, अथवा एक से, यदि दो है तो इसमें एक से भाग लगाएंगे, तो खुद से और एक से तो सभी संख्या में भाग लगता है। इस दोनों को छोड़ करके यदि अन्य संख्याओं से भाग लगेगा तो उसको भाज्य बोलेंगे, अन्यथा उसको अभाज्य बोलेंगे। तो यहाँ पर दो, पहली अभाज्य संख्या याद रखिएगा दो है, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस तेईस उनतीस इकतीस सैंतीस इकतालीस तैंतालीस सैंतालीस, इतने जो है अभाज्य संख्या है एक से पचास तक के बीच में। तो इस प्रकार से गिनिएगा इसको यहाँ से यहाँ तक तो कितना हो जाएगा, कुल संख्या तेरह है अभाज्य की। उसके बाद आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पर। कह रहा है रूट अंडर जीरो दशमलव जीरो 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 बारह सौ पच्चीस बटे जीरो दशमलव जीरो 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 तिरपन सौ उनतीस का मान कितना होगा। तो आप जानते हैं कि जब ऊपर में भी जीरो जितने डिजिट के पहले है उतने ही अंक के पहले नीचे भी है, तो दोनों दशमलव क्या हुआ, गायब हो गया। अब क्या बचेगा, बारह सौ पच्चीस। अब क्या बचेगा, बारह सौ पच्चीस और तिरपन सौ उनतीस, और बारह सौ पच्चीस को रूट करेंगे तो पैंतीस हो जाएगा, और तिरपन सौ उनतीस का रूट करेंगे तो कितना हो जाएगा, तिहत्तर। यानी आपका सही उत्तर हो जाएगा तिरपन बटे सॉरी पैंतीस बटे तिहत्तर। तो यहाँ पर उसी प्रकार से मैंने बना कर रखा है जैसे मैंने बोला, दशमलव बराबर बराबर अंकों के पहले ऊपर नीचे दशमलव वो हट गया। उसके बाद दशमलव यदि हट जाता है तो इधर जीरो का कोई मीनिंग नहीं रह जाता है। रूट अंडर बारह सौ पच्चीस और रूट अंडर तिरपन सौ उनतीस, पैंतीस का स्क्वायर होता है बारह सौ पच्चीस और तिहत्तर का स्क्वायर होता है तिरपन सौ उनतीस, तो रूट से बाहर हो गया। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। यदि x, y और z धनात्मक वास्तविक संख्याएं हैं तो करनी, ये जो शुरू में पाँच लिखा हुआ है ना, इसको करनी पढ़ते हैं। करनी में पाँच है, रूट अंडर तीन हज़ार एक सौ पच्चीस इंटू एक्स पर पावर टेन, वाई पर पावर पाँच और जेड पर पावर दस, तो किसके बराबर होगा? तो यदि करनी में पाँच है ना, तो जिस पर भी पावर पाँच होगा वो करनी से रूट से बाहर हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं कि इसको रूट पाँच मतलब पावर पाँच के फॉर्म में इसको लिख लेते हैं। तो एक सौ इकतीस सौ पच्चीस जो है, पाँच पर पावर पाँच जब करते हैं तो इकतीस सौ पच्चीस हो जाता है। एक्स पर पावर अभी दस है तो इसको क्या करेंगे कि पाँच के फॉर्म में लिखेंगे, तो पाँच को क्या लिखेंगे, दस को क्या लिखेंगे, पाँच गुना दो। तो एक्स पर पावर मैंने लिख दिया पाँच गुना दो। वाई पर पावर पाँच तो ऑलरेडी है ही, और जेड पर पावर दस है तो उसको भी दो गुना पाँच करके लिख लिए। अब जितना पर पावर पाँच है वो रूट से करनी पाँच से बाहर आ जाएगा। तो पाँच पर पावर पाँच है तो सिंगल पाँच बाहर आ गया। एक्स पर पावर दो गुना पाँच था तो पाँच गायब हो गया, सिर्फ दो बचा। तो जेड पर पावर दो गुना पाँच था तो पाँच रूट से बाहर हो जाता है, तो जेड पर पावर सिर्फ दो यहाँ पर बचा हुआ रह गया। तो इस प्रकार से five into x to the power two into y into z to the power two आपका विकल्प ए में है, ये सही उत्तर हो जाता है। आइए नेक्स्ट चलते हैं थर्टी सेवन पर। यदि थ्री टेन थीटा बराबर फोर है तो three sine theta plus two cos theta बटे three sine theta minus two cos theta का मूल्यांकन करना आपको। तो इस प्रश्न को बनाने के लिए सबसे पहले तो थ्री टेन थीटा बराबर फोर है तो इसको टेन थीटा बराबर क्या कर लेंगे, four by three. Tan theta को ही बदलने जानते हैं हम लोग, साइन थीटा बटे कॉस थीटा, और इधर तो थ्री फोर बाई थ्री है तो फोर बाई थ्री लिख दिए। इसका मतलब ये होता है कि हम लोग इस प्रकार से भी समझ सकते हैं कि साइन थीटा बराबर चार के अनुपात में है और कॉस थीटा बराबर तीन के अनुपात में है, ठीक है। तो साइन थीटा जहाँ भी लिखा होगा वहाँ पर चार हम लिख सकते हैं और कॉस थीटा जहाँ पर लिखा होगा वहाँ पर तीन हम लोग लिख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है three sine theta plus two cos theta, तो थ्री और साइन थीटा की जगह लिखेंगे चार और टू कॉस थीटा की जगह लिख देंगे तीन, तो गुना होता है दोनों के बीच में। तो इसी प्रकार से यहाँ पर लिखे तो चार तिया बारह और तीन दूना छः, बारह प्लस छः और नीचे भी बारह प्लस छः, लेकिन यहाँ पर प्लस छः है और नीचे क्या होगा माइनस छः, बारह प्लस छः अठारह, बारह माइनस छः छः, इसको भाग दिए तो हुआ तीन। तो उत्तर यहाँ पर तीन विकल्प में नहीं है, तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा विकल्प ई, यानी पांचवा ऑप्शन यहाँ पर सही है। और आइए चलते हैं लास्ट अड़तीसवें नंबर प्रश्न पर। लोहे का एक ठोस टुकड़ा जो है उनचास सेंटीमीटर, तैंतीस सेंटीमीटर और चौबीस सेंटीमीटर विमाओं वाले एक घनाभ के आकार में है। इसको ढाल कर एक ठोस गोला बनाया गया है, तो गोले की त्रिज्या आपको ज्ञात करनी है। तो कैसे करेंगे कि गोले का जो आयतन होगा वह घनाभ के आयतन के बराबर हो जाएगा, ठीक है। गोले का जो आयतन होगा वो घनाभ के आयतन के बराबर होगा। अब गोले का आयतन बराबर सूत्र क्या होगा, four by three pi r cube, और घनाभ का आयतन क्या होगा, एल बी एच, यानी लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई। फोर बाई थ्री तो सूत्र का है और पाई का मान बाईस बटे सात है, आर क्यू रहने दिए। और यहाँ पर जो अभी हम लोग पीछे क्या देखे थे, एल बी एच दिया हुआ था, तो इसी को हम लोग यहाँ पर लिख लिए, उनचास गुना तैंतीस गुना चौबीस। अब क्या करेंगे, जो बटे में है उसको बराबर के दूसरे तरफ ले जा करके ऊपर लिख देंगे, और जो ऊपर में है बराबर के दूसरे तरफ वो क्या होगा, नीचे आ जाएगा। तो इस प्रकार से आर क्यू बराबर हो जाता है तीन बटे चार गुना सात बटे बाईस, और फिर जो इस तरफ था रहने दिए। कटाएंगे तो कटाएंगे तो छः चौके चौबीस हो जाएगा, और फिर ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह तिया तैंतीस, और दो से कटाएंगे तो ये भी तीन बन जाएगा। तो बच क्या रहा है, तीन गुना सात गुना उनचास गुना तीन गुना तीन, तो इसी को यहाँ पर लिख दिए हैं। और जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं तो तीन पीस तीन है यहाँ पर, एक पीस आगे है, दो पीस पीछे है, और तीन पीस सात भी है, दो पीस सात है उनचास में और एक पीस सात है सिंगल में। तो इस प्रकार से पावर तीन है, तो यहाँ पर हो जाएगा तीन पर पावर तीन और गुना सात पर पावर तीन। तो जब दोनों बगल पावर बराबर हो जाता है तो पावर स्वतः समाप्त हो जाता है। बच गया क्या, आर बराबर सात गुना तीन यानी इक्कीस सेंटीमीटर, ये हो गया आपका उत्तर। तो ये था हमारा आठ प्रश्नों का सेट जो कि पहले का पूछा हुआ प्रश्न है, और अगले दिन जो मैं सेट लेकर के आपके बीच उपस्थित होऊंगा तो वह मेरा बनाया हुआ मॉडल सेट होगा। तो रेगुलर रूप से बने रहिए, अच्छे अच्छे वीडियो लेकर के मैं इसी प्रकार से आता रहूँगा। बने रहिए Shahi Pathshala के साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।